Audio Jungle. Audio Jungle.
नमस्कार दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है मेरे YouTube channel में। और आज बात होगी उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की स्थिति पर। चुनाव के बाद लोकसभा चुनाव में जो भारतीय जनता पार्टी का प्रदर्शन खराब रहा है या जिसको एक हार भी कह सकते हैं, ओवरऑल देश में भले ही भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन गई हो, मगर उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी को काफ़ी नुकसान का सामना करना पड़ा है। उसकी सीटें पिछली बार के मुकाबले लगभग आधी रह गई हैं और अगर विधानसभा क्षेत्रों, इन लोकसभा चुनाव में विधानसभा क्षेत्रों में हार की बात करें तो भारतीय जनता पार्टी बहुमत गवा चुकी है। लगभग 205 से अधिक सीटों पर भारतीय जनता पार्टी को लोकसभा चुनाव में हार का सामना करना पड़ा है। मेरी बात को समझिएगा, उत्तर प्रदेश में 80 लोकसभा क्षेत्र हैं और 403 विधानसभा क्षेत्र हैं। तो इन 80 लोकसभा क्षेत्रों में भारतीय जनता पार्टी ने जितनी सीटें हारी हैं, अगर उनको विधानसभा क्षेत्रों में तब्दील कर दिया जाए तो 205 से 215 के बीच क्षेत्रों में भारतीय जनता पार्टी को हार का सामना करना पड़ा है, जो भारतीय जनता पार्टी के लिए अच्छी बात नहीं है। और इसमें सवाल बहुत सारे उठ रहे हैं, संगठन पर भी सवाल उठ रहे हैं। सरकार पर तो सवाल है ही है, लेकिन सबसे ज्यादा सवाल संगठन पर है, टिकट वितरण से लेकर बूथ मैनेजमेंट तक, और उसके बाद में नेताओं के जो व्यवहार है उस पर बात हो रही है, कार्यकर्ताओं की सुनवाई ना होना उस पर बात हो रही है, और सबसे ज्यादा बात हो रही है कि उच्च पदों पर बैठे हुए नेताओं की क्या भूमिका रही। 2022 में विधानसभा चुनाव की कामयाबी के कुछ समय बाद तत्कालीन प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह ने अपने पद से पहले त्यागपत्र दिया और उसके बाद में उनकी जगह पर भूपेंद्र सिंह चौधरी पश्चिम उत्तर प्रदेश का एक चेहरा है और जाट समुदाय से आते हैं और उनका उस समय के वे मंत्री थे, उन्हें प्रदेश अध्यक्ष की जिम्मेदारी सौंपी गई। इससे पहले वे पश्चिम क्षेत्र के क्षेत्र अध्यक्ष भी रहे, बड़ी-बड़ी भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश के बड़े पदों पर तैनात रहे। और उनको जब भारतीय जनता पार्टी ने अध्यक्ष पद की जिम्मेदारी सौंपी थी तो विचार ये था कि पश्चिम उत्तर प्रदेश में जहां भारतीय जनता पार्टी के पास में जाट समुदाय का कोई एक ऐसा नेता नहीं है जिसकी छवि पूरे पश्चिम, पूरे हरित प्रदेश में हो, तो भूपेंद्र सिंह चौधरी से यह उम्मीद की गई थी कि उनके जरिए जाट समुदाय के बीच भारतीय जनता पार्टी एक बड़ा संदेश देगी और जिसके माध्यम से भारतीय जनता पार्टी को अधिक वोट मिलेंगे जाट समुदाय के।
उन्होंने पद पर जब पदभार ग्रहण किया तो अपने पहले ही भाषण में कहा था कि इस पद पर कोई भी कार्यकर्ता पहुँच सकता है और बहुत से लोग हैं जो जोड़ तोड़ में लगे रहते हैं और चाहते नहीं हैं कि लोग आगे बढ़ सके, लेकिन फिर भी जिसको आगे बढ़ना होता है वह बढ़ जाता है। तो ये उसी समय से जब वे पदभार उन्होंने ग्रहण किया, उसके एक डेढ़ महीने बाद से ही भूपेंद्र सिंह चौधरी के खिलाफ एक माहौल बनने लगा था। भारतीय जनता पार्टी का एक गुट जो नहीं चाहता था कि वे प्रदेश अध्यक्ष रहें, उनके खिलाफ एक माहौल बनाया जाना शुरू किया गया था, जिसमें कई बार कई अन्य नेताओं को प्रदेश अध्यक्ष बनाए जाने की बात की गई थी। और सबसे बड़ी बात यह थी कि कहा गया था कि जब राष्ट्रीय लोकदल के साथ भारतीय जनता पार्टी का गठबंधन हो जाएगा, उसके बाद भूपेंद्र सिंह चौधरी की कोई खास जरूरत बतौर प्रदेश अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टी को नहीं रहेगी। मगर इस गठबंधन के होने में काफी समय लगा, तब तक काफी समय भूपेंद्र सिंह चौधरी का कट चुका है। लोकसभा चुनाव से ठीक पहले ये गठबंधन हुआ और अब जब लोकसभा चुनाव हुआ तो उसके बाद में पश्चिम उत्तर प्रदेश की स्थिति ना तो राष्ट्रीय लोकदल से कुछ सुधरती हुई नजर आई और ना ही भूपेंद्र सिंह चौधरी के प्रभाव से कोई फर्क पड़ा। पश्चिम उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी का अधिकांश सीटों पर प्रदर्शन बहुत खराब रहा। अधिकांश जीती हुई सीटें बीजेपी हार गई। अमरोहा जैसे कुछ उदाहरण छोड़ दें तो बाकी जहाँ भी भाजपा हारी थी वो तो नहीं जीत सकी, अपनी जीती सीटें भी हार गई। एक तरफ से सहारनपुर, मुजफ्फरनगर और संभल, मुरादाबाद, आंवला और ऐसी ही लगातार सीटें भारतीय जनता पार्टी ने हारी, नगीना हारी, निर्दलीय प्रत्याशी से हार गई भारतीय जनता पार्टी। तो जिसके बाद में अब जब पूरा सब मामला लोकसभा चुनाव का सिमट गया, कल शपथ ग्रहण भी होने जा रही है, तो भूपेंद्र सिंह चौधरी के दिल्ली में होने को लेकर अनेक तरह की अफवाहें उड़ना शुरू हो गई। अफवाह कैसी कैसी? सबसे पहली अफवाह उड़ी परसों रात की। परसों रात एक ब्रेकिंग अनेक चैनल पर चलने लगी कि भूपेंद्र सिंह चौधरी ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया, जो फिलहाल स्वीकार नहीं हुआ है। बड़े चैनल, बड़े पत्रकारों ने इस ब्रेकिंग को चलाया और कुछ देर में हटा दिया। भूपेंद्र सिंह चौधरी की ओर से यह स्पष्ट किया गया कि ऐसा कुछ भी नहीं है और उनकी तो अभी राष्ट्रीय अध्यक्ष से मुलाकात भी नहीं हुई। ये अफवाह उड़ी और इसके ठीक अगले दिन यानी कल सुबह से एक अफवाह और उड़ने लगी कि भूपेंद्र सिंह चौधरी मुरादाबाद जिले की जिस विधानसभा क्षेत्र के माट विधान कांठ विधानसभा क्षेत्र के जिस बूथ पर उन्होंने वोटिंग की, यानी कि जो यहाँ उनका निवास है, वहाँ भारतीय जनता पार्टी बहुत बुरी तरह से हार गई है। दस या नौ वोट मिलने की बात कही जा रही थी और इस एक प्रतिष्ठित समाचार पत्र ने मुरादाबाद में इस समाचार का प्रकाशन भी कर दिया। ये प्रकाशन जैसे ही हुआ, मीडिया जगत में इस पर चर्चा शुरू हो गई और बड़ी बड़ी बातें की जाने लगी। तो तत्काल भूपेंद्र सिंह चौधरी की जो सोशल मीडिया सेल है, उसकी ओर से इस बात का स्पष्टीकरण जारी किया गया कि मुरादाबाद में जिन बूथों पर भारतीय जनता पार्टी को सबसे अच्छे वोट मिले, उनमें से एक प्रदेश अध्यक्ष का भी बूथ था, जहाँ वे भारतीय जनता पार्टी की शानदार जीत हुई है। उस बूथ पे भले ही भाजपा के दिवंगत प्रत्याशी मुरादाबाद से चुनाव हार गए थे, लेकिन भूपेंद्र सिंह चौधरी के बूथ पर बीजेपी का प्रदर्शन अच्छा रहा है। यहाँ आकर के बात स्पष्ट कर दी गई कि यहाँ भूपेंद्र सिंह चौधरी का प्रदर्शन अच्छा रहा है, तो ये दो अफवाहें तगड़े से उनके खिलाफ चलाई गई, जिसके ज़रिए उनकी स्थिति को कमज़ोर करने का प्रयास उनके विरोधी कर रहे हैं। अब बात करें भूपेंद्र सिंह चौधरी के प्रदर्शन को लेकर के, तो वो प्रदर्शन वैसा नहीं रहा जैसा भारतीय जनता पार्टी के पिछले अध्यक्षों का रहा है। पिछले 10 साल में हुए चार प्रमुख चुनावों की बात करें तो 2014 के लोकसभा चुनाव में लक्ष्मीकांत वाजपेयी उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष थे। बीजेपी ने अपने दम पर इकहत्तर और एनडीए गठबंधन के साथ तिहत्तर सीटें जीती, जो कि एक रिकॉर्ड था। उसके बाद में चुनाव आया साल 2017 का विधानसभा चुनाव, तब केशव प्रसाद मौर्य जो इस समय उप मुख्यमंत्री हैं, भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष थे और उस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने उत्तर प्रदेश में 325 सीटें अपने सहयोगियों के साथ जीत के एक रिकॉर्ड बना दिया था। फिर चुनाव आया 2019 लोकसभा का और इस चुनाव में महेंद्र नाथ पांडे उत्तर प्रदेश के भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष थे और महेंद्र नाथ पांडे की मौजूदगी में बसपा सपा के गठबंधन के बावजूद, राष्ट्रीय लोकदल के गठबंधन के बावजूद भारतीय जनता पार्टी ने उत्तर प्रदेश की 80 में से चौसठ सीटें अपने गठबंधन के साथ जीतकर बहुत बड़ी सफलता अर्जित की थी। फिर चुनाव आया 2022 का विधानसभा का। भारतीय जनता पार्टी का प्रदर्शन कुछ कम हुआ, लेकिन फिर भी स्वतंत्र देव सिंह इस समय प्रदेश अध्यक्ष थे और बीजेपी ने पूरे उत्तर प्रदेश में अपने सहयोगियों के साथ पौने तीन सौ के लगभग सीटें जीतकर पूर्ण बहुमत की सरकार उत्तर प्रदेश में एक बार फिर बनाई। अब जबकि भूपेंद्र सिंह चौधरी के सामने चुनाव की एक चुनौती आई, पहली बड़ी चुनौती लोकसभा चुनाव की, तो परिणाम बिल्कुल भी अच्छा नहीं आया और भारतीय जनता पार्टी को बुरी तरह से हार का सामना करना पड़ा, जिसकी ज़िम्मेदारी कहीं ना कहीं भूपेंद्र सिंह चौधरी के सिर पर भी डाली जा रही है। और माना जा रहा है कि पार्टी नेतृत्व आने वाले समय में इस विषय में भी कोई निर्णय ले सकता है। मगर भूपेंद्र सिंह चौधरी की जो पार्टी में हैसियत है और उनका जो व्यवहार है और उनका जो संगठन की एक क्षमता है उसको ध्यान में रखते हुए पार्टी उनके लिए निश्चित तौर पर कोई बेहतर प्रबंध करेगी। अंदर खाने की खबर यह भी है कि आने वाले समय में जब उत्तर प्रदेश के मंत्रिमंडल का विस्तार होगा, तब भूपेंद्र सिंह चौधरी को एक बार फिर से मंत्री भी बनाया जा सकता है, संभवतः उनके स्थान पर किसी और को प्रदेश अध्यक्ष बना दिया जाए। मगर इतना तो तय है कि भारतीय जनता पार्टी के संगठन में ओवरहॉलिंग होगी। 2027 विधानसभा चुनाव के लिए एक बड़ी ज़रूरत है। एक और विषय है जो भारतीय जनता पार्टी संगठन के लिए बहुत ही चिंताजनक रहा है कि भूपेंद्र सिंह चौधरी के समय में बहुत बड़े बदलाव जिनकी उम्मीद की जा रही थी वे नहीं हुए, जिसकी वजह से भाजपा को नुकसान उठाना पड़ा। बात करें जिलों में जिलों में जिला अध्यक्ष तो बड़ी संख्या में बदले गए, मतलब लगभग 70-80 प्रतिशत जिला अध्यक्ष बदल दिए गए, लेकिन जिला अध्यक्षों के अंडर में जो टीम थी उसको बदलने को लेकर के बहुत ज़ोर नहीं दिया गया। इस वजह से लगभग हर लोकसभा क्षेत्र में जो जिला अध्यक्ष थे वे अपनी टीम से काम नहीं करा सके, क्योंकि जो पुरानी टीम थी उसकी आस्था अपने पुराने जिला अध्यक्ष के प्रति ज़्यादा बनी हुई थी और इस वजह से भारतीय जनता पार्टी के चुनाव अभियान में थोड़ी दिक्कतों की दिक्कतें आई। ये भी प्रदेश अध्यक्ष की ज़िम्मेदारी थी कि संगठन की ओवरहॉलिंग पूरी तरह से हो जाती, मगर ये नहीं हो सकी और कहीं ना कहीं ये माना जा रहा है कि इसके लिए ज़िम्मेदारी प्रदेश अध्यक्ष की बनती है। साजिशें भी चल रही हैं प्रदेश अध्यक्ष के खिलाफ, वो कौन है अभी ये स्पष्ट नहीं है, समय आने पर यह भी स्पष्ट होगा और इस पर भी बातचीत की जाएगी, मगर सावधान रहने की ज़रूरत है। इस समय भूपेंद्र सिंह चौधरी के खिलाफ बड़ी साजिशें चल रही हैं और ये साजिश है या कोई वास्तविकता है या उन पर सच में कोई एक्शन होने वाला है, ये भविष्य बताएगा। फिलहाल देखने वाली बात यह है कि भूपेंद्र सिंह चौधरी इन सारी चुनौतियों से कैसे निपटेंगे। मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा इस पर आप अपना कमेंट दें, मुझे आगे और क्या करना चाहिए कुछ सलाह हो तो बताएँ और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। यही आप सबसे उम्मीद है, यही मेरी गुजारिश है। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।